देस न्यूज इस ब्राट यो बाई नवरतन जोयलर्स छोटा चौक नाहन केंद्र सरकार के नए कृशी कानूनों के खिलाफ किसान संगठनो दरा मंगलवार को भारत बंद का आयोजन किया गया इसका असर नहराधार में भी देखने को मिला किसान पदाधिकारियों नहराधार बाजार में जिला किसान सभा अध्यक्ष रमेश बर्मा की अगवाई में केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेवाजी की इन्होंने हाथ में तक्ती उठाकर सरकार से आवान किया कि कृशी कानून को बापस लो मोधी सरकार होश में आओ कि नारों से पूरा बाजार गूंज उठा किसान सभा ने तैसिलदार के माध्यम से प्रधान मंत्री को ग्यापन सौंपा हलांकि नोराधार में भारत बंद का असर नहीं दिखा किसानों ने बारा दिन से दिली में तेरा डाला है हमारे को किसी को परशान करने का कोई मंचा नहीं है ना हम चाहते हैं ना हम व्यपारियों से अब ना किसानों से ना राजनेताँ से ना ठेकेदारों से सभी नौराधार की प्रभुद्ध जन्ता यहां पर उपस्तिन किसान संगशनों के लाग और मेरी अवाज के दारे में आने वाले सभी शोदागंड साथियों आप सबको पता है भारत का किसान पिछले बारा दिनों से दिल्ली के बॉर्डर पर खड़ा है और भारा सरकार उनकी आवाज नहीं सुन रही है तारीक में तारीक उनको बता रही है और पूरे भारत बंद का ऐलान 200 किसान संगशनों ने अवाण किया है जिसमें भारतिय जन्दा पार्टी और RSS के समंदर किसान संगशन भी है हम नौराधार की ख्षेत्र की जन्दा की तरब से उस समर्थन को पूरा समर्थन देते हैं उसान दोलन को साथियो हमारे भुजूर्गों ने इतने संधर्श के बाद लोड़ा दिविय हिमाचल टीवी के लिए नौराधार से संजीब ठाकुर की रिपोर्ट पारपरिक्वा अधूरिक आभुजूर्गों को लेकर प्रदेश में ब्रैंड बन चुका भुजूर्गों अपने ग्राकों के लिए विस्तर त्रेंज उप्रब्द करवा रहा है भुजूर्गों समूह लगतार 50 वर्षों से विभिनिक शेत्रों में अपने सेवाएं दे रहा है हमें अन्य ब्रैंड से जुदा करता है इसी वज़ा से आज हम ग्राकों के दिलों पर राज कर रहे हैं तो अगर आप भी आभुजूर्गों खरीदना चाहते हैं तो चले आएए आज ही भुजूर्गों सोलन